नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ छोले और भटूरे की बहुत ही आसान सी रेसिपी। जब भी आप छोले भटूरे बनाते हैं तो लगता है बहुत ही मुश्किल है, लेकिन इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही आसानी से बन जाएंगे। और सबसे आसान बात यह है कि पहले से तैयारी भी नहीं करनी पड़ती, कोई ख़ास तैयारी करने की ज़रूरत नहीं है और आप फटाफट से इंस्टेंट छोले भटूरे बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। भटूरे बनाने के लिए सबसे पहले छोले की तैयारी करते हैं। छोले लिए हैं जिनको मैंने रात भर पानी में भिगो कर रख दिया था और अब लेंगे एक बर्तन में अलग से पानी। एक गिलास पानी लिया है मैंने और इसमें डाला है चार से पाँच चम्मच चाय की पत्ती का। इसको गैस पर रखेंगे और दो से तीन उबाल आने तक इसको उबाल लेंगे। आज जो रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये बहुत ही आसान है और एकदम परफेक्ट रेसिपी है। इस रेसिपी से आप बिल्कुल परफेक्ट छोले और भटूरे बना सकते हैं। अब जो चाय की पत्ती का पानी उबल गया है, छलनी की सहायता से इसको हम जो छोले हैं जिनको भिगो कर रखा था उसमें डाल देंगे और जो सारा पानी है उबला हुआ चाय की पत्ती का वो इसमें निकाल लेना है। अब इस पर लगाएंगे ढक्कन। उससे पहले हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालते हैं, साबुत मसाले। दो मैंने साबुत इलायची डाली है, चार से पाँच लौंग, चार से पाँच काली मिर्चें और स्वाद अनुसार नमक। ढक्कन लगाकर सात से आठ सीटी आने तक मीडियम आंच पर इसको पकने देंगे और जब सात से आठ सीटी आ जाएंगी उसके बाद इसका प्रेशर अपने आप से रिलीज़ होने देंगे। हमने इसका प्रेशर खुद से नहीं निकालना है। तो जब तक हमारे छोले उबलते हैं तब तक हम भटूरे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर 500 ग्राम मैंने मैदा लिया है, एक कप डाला है इसमें सूजी। सूजी से हमारे जो भटूरे हैं बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। अब इसमें डाला है एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर दोनों ही डालिए, बहुत ही fluffy, बहुत ही फूले फूले और एकदम खस्ता भटूरे हमारे बनकर तैयार होंगे। खाने में नरम और बहुत ही टेस्टी भटूरे बनेंगे। भटूरे बनाते वक्त कुछ खास बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपके भटूरे बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। डेढ़ कप दही लिया है। दही की मात्रा, सोडे की मात्रा और बेकिंग पाउडर की मात्रा आप अपने जो मैदा है उसके अनुसार डालेंगे। यहाँ पर मैं 500 ग्राम का मेजरमेंट आपको बता रही हूँ। दही जो डाली है इसको अच्छे से हम हल्के हाथों से इसमें मिला लेंगे और जब ये दही अच्छे से मिल जाए सारे मैदा में, सारे सूजी में, तब इसमें डालिए थोड़ा थोड़ा पानी और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक सॉफ्ट आटा हमने तैयार कर लेना है। पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालेंगे। अगर आप एक साथ डाल देंगे तो फिर ज़्यादा हो जाएगा, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालना है। और आटा याद रखिए हमने सॉफ्ट ही तैयार करना है।
तो देखिए अब ये आटा इतना चिपचिपा है। अभी आपको लग रहा होगा कि आटा बहुत ही चिपचिपा है, लेकिन टेंशन मत लीजिए, सूजी है तो पानी काफ़ी सारा अब्सॉर्ब कर लेगी। तो जब तक हमारा ये जो आटा है 10 से 15 मिनट इसको रेस्ट करने के लिए रखेंगे। बाकी अगर आपके पास टाइम है तो आप 1 से 2 घंटा भी इसको रेस्ट करने के लिए रख सकते हैं। तब तक हमारे छोले भी उबल जाएंगे और आटा भी तैयार हो जाएगा। हम इसकी ग्रेवी तैयार करते हैं। पैन में लिया है तेल, उसमें आधा चम्मच जीरा, एक तेज पत्ता और साथ में 3 प्याज बारीक पीसी हुई और साथ में 7 से 8 हरी मिर्चें, इन सबको मैंने इकट्ठा करके पीस लिया था। और अब मीडियम आंच पर प्याज को भूनेंगे, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, इसको भून लेंगे। और साथ में डाल दिया है 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। सारी चीज़ों को फिर से भून लेंगे। अब ये भून गया है, इसमें मैंने डाले हैं 2 छोटे टमाटर। टमाटर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, टमाटर महंगे हैं तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसी चीज़ें बनाते हैं तो आप 2 टमाटर डाल भी सकते हैं। नहीं डालते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, उसका ऑप्शन भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक इस बात को ध्यान में रखते हुए कि छोले में हमने नमक डाला हुआ है। 2 चम्मच धनिया पाउडर और 2 चम्मच Chole masala. ये होममेड Chole masala है, आप चाहे तो पैकेट वाला Chole masala भी डाल सकते हैं। गारंटी है आप जब इस तरीके से छोले भटूरे बनाएंगे तो पक्का फूलेंगे ही फूलेंगे। इसी बीच अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कर दीजिए। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइए। तो लीजिए मसाले अच्छे से पक गए हैं, धीमी आंच पर ही इनको पकाना है। हल्का सा तेल अलग होने तक इनको लगातार चलाते हुए पका लीजिए। और ये देखिए हम मसाला अच्छे से भून गया है। अब इसको उतार देंगे गैस से। और जो हमारे छोले हैं उनका प्रेशर भी अच्छे से रिलीज़ हो गया है। और छोलों में देखिए कितना अच्छा से कलर भी आ गया है। और छोले जो हैं अच्छे से पक भी गए हैं, ना तो ओवर कुक हुए हैं और ना ही कच्चे हैं। तो छोले की जो ये जो पकने की जो प्रोसेस है ये इसी तरीके से होनी चाहिए। और अब जो हमने मसाला पकाया है वो इस छोले में हम ट्रांसफ़र कर देंगे। ये छोले जो Delhi स्टाइल के होते हैं वो इस तरीके से ही बनाए जाते हैं। मैंने इसको आसान से आसान तरीके से आपके साथ शेयर करने की कोशिश की है। थोड़ा सा मैं पानी डाल दूंगी, जिसमें जार में मैंने टमाटर प्याज को पीसा था उसी में 1.5 ग्लास पानी मैंने डाल दिया है और छोलों में मैंने पानी इसमें से डाल लिया है। पानी की कंसिस्टेंसी, जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है, आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन भटूरे के साथ हल्की ग्रेवी वाले छोले ही ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। 7 से 8 मिनट लगातार मीडियम आंच पर फिर से पकाएंगे और लीजिए हमारे छोले जो है लगभग बनकर तैयार हैं। छोले बनने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ, जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। तो लीजिए इधर छोले तैयार हैं। आटे की कंडीशन देख लेते हैं। आटा हमारा अच्छे से फूल गया है, पहले से काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो गया है। तो 1 चम्मच तेल डालेंगे और इसको 2 से 3 मिनट लगातार फिर से हम गूंद लेंगे।
आटे में जितनी अच्छी लोच होगी, जितना अच्छा आप गूंदेंगे, भटूरे उतने ही बढ़िया फूले फूले बनेंगे। तो दो से तीन मिनट इस लगातार इस आटे को मैं गूंद लेती हूँ। इस तरीके से आप भटूरे बनाएंगे ना तो बिल्कुल परफेक्ट ही बनेंगे। और छोले और भटूरे की तो ये रेसिपी combo recipe है जो आज मैंने शेयर की है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आटा तैयार हो गया है। आटे में से एक लोई निकाल ली है। चकले पर या सरफेस पर लगाएंगे थोड़ा सा तेल और उंगलियों की सहायता से इसको फैलाते हुए आप बड़ा कर सकते हैं। बेलन चलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यानी कि बेलन चलाना नहीं आता ना तो भी आप छोले भटूरे बना सकते हैं। ये देखिए कितना सॉफ्ट आटा तैयार हुआ है। उंगलियों की सहायता से ही मैं इसको बड़ा कर रही हूँ। अगर आपके भटूरे जो हैं जिसे आप फैलाते हैं तो वो सिकुड़ जाते हैं, तो उसके लिए आप क्या करिए, पहले से ही लोई बनाकर 10 से 15 मिनट तक रेस्ट करने के लिए रख दीजिए। लेकिन आज हमारे पास टाइम नहीं है तो मुझे इंस्टेंट ही छोले भटूरे बनाने हैं, तो मैं जो लोई है वो बनाकर तैयार करके नहीं रखूँगी। तो देखिए उंगलियों की सहायता से ही मैंने इसको अच्छे से बड़ा कर लिया है और आपको शायद दिख भी रहा होगा कि नीचे चकले का जो सरफेस है वो भी दिखाई दे रहा है। और इतना ज़्यादा मैंने इसको पतला रखा है, बहुत ज़्यादा मोटा मत रखिए क्योंकि भटूरे जो है वो तेज़ आंच पर सेके जाते हैं। अगर ज़्यादा मोटा भटूरा होगा आपका तो वो अंदर से फिर कच्चा रह जाएगा। तेल को अच्छे से खूब ज़्यादा गर्म कर लेना है और तेज़ आंच पर इसको भटूरे को हम तेल में डालेंगे और जैसे ही आप इसमें डालेंगे कड़छी की सहायता से इसको हल्के हाथों से दबाते हुए सेकना है। एक चीज़ और ध्यान में रखनी है कि कढ़ाई में तेल जो है वो ज़्यादा मात्रा में होना चाहिए, इतना कि जब आप इसमें भटूरा डालें तो वो अच्छे से डूब जाए। और अगर आपका भटूरा डूबेगा नहीं तो फिर वो अच्छे से प्रॉपर तरीके से फूल नहीं पाएगा। ये देखिए कितना बढ़िया एकदम गुब्बारे के जैसा फूल कर तैयार हो गया है। और देखिए इस तरीके से मुझे दबाकर रखना पड़ रहा है इसको सेकने के लिए, क्योंकि ये एकदम गोल गोल गुब्बारे जैसा भटूरा बनकर तैयार हुआ है। इसी तरीके से फिर से मैं एक भटूरा और तलकर दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल धुआंधार तेल में हमने इसको डालना है और ये देखिए कि एकदम हर भटूरा आपका एकदम गुब्बारे के जैसे फूलता चला जाएगा। इधर लीजिए छोले तैयार हैं और ये हमारे गर्मा गर्म फूले फूले गुब्बारे जैसे भटूरे भी बनकर तैयार हैं। छोले और भटूरे ऐसी डिश है जिसके लिए हमारा प्यार कभी कम नहीं होता। मुझे लगता है ये एक इमोशन है। ये भटूरे इतने नरम बनेंगे कि कुछ घंटों बाद भी एकदम फ्रेश लगेंगे। तो कुछ बातों का ध्यान करके अगर आप बनाएंगे तो आपके छोले और भटूरे एकदम परफेक्ट बनेंगे। सबसे पहली बात कि आटे में एक साथ पानी नहीं डालना, आटे को बहुत ज़्यादा नहीं गूंदना और आपका जो मैदा है वो सूखना नहीं चाहिए, इसलिए जो आटा है, जो मैदा है, इसको हमेशा ढक कर रखें। अगर आपके भटूरे सिकुड़ जाते हैं तो लोई बनाकर 15 से 20 मिनट के लिए रख दीजिए, तो आपके जो भटूरे हैं वो कभी भी नहीं सिकुड़ेंगे। कढ़ाई में तेल ज़्यादा होना चाहिए कि इतना कि आपका भटूरा जो है तेल में अच्छे से डूब जाए। और भटूरे को बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना, नहीं तो वो अंदर से कच्चा रह जाएगा।
और अगर आप टमाटर नहीं डालना चाहते तो उसके लिए आप इमली का पेस्ट या फिर इमली भिगोकर उसका पानी भी डाल सकते हैं। इसके लिए आपको प्याज की मात्रा थोड़ी और ज़्यादा कर देनी है। तो लीजिए, तैयार है हमारे गर्मा गर्म एकदम नरम नरम फूले हुए होटल से भी ज़्यादा टेस्टी छोले भटूरे। आज के लिए बस इतना ही, मिलती हूँ अगली रेसिपी में। जब तक के लिए बाय बाय और ध्यान रखें। देखने के लिए थैंक यू.